नमस्कार दोस्तों, अभी अभी की सबसे बड़ी और भयंकर खबर राजस्थान से आ रही है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें पूरे राजस्थान में अलर्ट जारी कर दिया है। साथ ही दोस्तों पुलिस जवानों को तैनात कर दिया गया है हर जगह और पुलिस जवानों को दोस्तों सादा वर्दी में भी तैनात कर दिया गया है। साथ ही दोस्तों ड्रोन कैमरों से जगह जगह निगरानी रखी जा रही है। आखिरकार दोस्तों इसके पीछे कारण क्या है, आइए जान लेते हैं संपूर्ण जानकारी। साथ ही बता दें प्रदेश भर में आज कुर्बानी का त्यौहार ईद उल अजहा बड़े हर्ष और उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। ईद के त्यौहार को लेकर शहर में सुरक्षा व्यवस्थाओं के लिए विशेष इंतजाम किए गए हैं। पुलिस प्रशासन की ओर से शहर की सभी मस्जिदों में सुरक्षा की चाक चौबंद व्यवस्थाएं की गई हैं। वहीं ईदगाह पर हुई मुख्य नमाज में बड़ी संख्या में नमाजी पहुंचे। जयपुर पुलिस ने नमाजियों की सुरक्षा व्यवस्था के लिए जगह जगह पुलिस के जवान तैनात कर दिए हैं। पुलिस के जवानों के साथ साथ होमगार्ड, आरएससी, ईआरटी, क्यूआरटी सहित तमाम सुरक्षा एजेंसियों को तैनात किया गया है। वहीं ज़्यादा भीड़ भाड़ वाली जगहों पर निगरानी के लिए जगह जगह अस्थायी वॉच टावर बनाए गए हैं। इन वॉच टावरों से पुलिसकर्मियों ने विशेष निगरानी रखी है ताकि जिससे किसी प्रकार की कोई भी अव्यवस्था कहीं पर भी ना हो। साथ ही सुरक्षा व्यवस्थाओं को मद्देनजर रखते हुए सादा वर्दी में भी पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं। नमाज अदा से पहले शहर में नमाज की जगहों पर ड्रोन कैमरों के माध्यम से पूरे इलाके की निगरानी रखी जाएगी, जिससे किसी प्रकार की कोई भी अप्रिय घटना ना हो। डीसीपी नॉर्थ पारिस देशमुख के मुताबिक सुरक्षा के लिए काफी संख्या में पुलिस बल तैनात किया गया है। ईदगाह दिल्ली रोड पर नमाज के दौरान ट्रैफिक को दोनों तरफ से डाइवर्ट किया गया है। सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए आसपास की बिल्डिंगों की छतों पर रूफ टॉप डिप्लॉयमेंट किया गया है, जिससे चारों दिशाओं में नमाजियों की सुरक्षा के लिए निगरानी की गई है। वर्दीधारी पुलिसकर्मियों के साथ सादा वर्दी में पुलिस के जो कर्मी हैं उनकी सुरक्षा व्यवस्था में दोस्तों लगाए गए हैं। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी। देश दुनिया से जुड़ी हर प्रकार की अपडेट आपको चैनल पर मिलती रहेगी। चैनल अभी ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर करें तथा आप हमारी वीडियो कहां से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।